हेलो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम सीखने वाले हैं कि कैसे Toast को बनाया जाता है, क्रिएट किया जाता है एंड्रॉयड के अंदर। ये जो हमारी सीरीज़ है नोटिफिकेशन वाली, उसके अंदर हमारा जो पहला सेशन है वो होगा हमारा Toast के ऊपर कि कैसे Toast को क्रिएट करते हैं, कैसे Toast इम्प्लीमेंट किया जाता है एंड्रॉयड के अंदर और क्या यूज़ है उसका। तो चलते हैं अपन स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पीपीटी के ऊपर। तो एक्चुअल में Toast होता क्या है? तो Toast एक्चुअल में एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है, जैसे कि कोई भी कम टाइम पीरियड के लिए अगर आपको कोई नोटिफाई करना है यूज़र को कि यार ये चीज़ हो रही है, एग्जीक्यूट हो रही है, जैसे कि मैसेज सेंड कर रहे हो, तो आपने देखा होगा नीचे एक थ्री फोर्थ स्क्रीन के ऊपर एक हल्का सा एक मैसेज पॉपअप आता है, जिस जो अराउंड एक से दो सेकंड के लिए आपको दिखता है और फिर चला जाता है। तो वो यूज़र को नोटिफाई करने के लिए कि कुछ चीज़ एग्जीक्यूट हो रही है या हो चुकी है, तो ये चीज़ नोटिफाई करने के लिए यूज़र को Toast यूज़ किया जाता है एज अ डेवलपर। ठीक है, अब होता कहाँ पे है ये आप देख सकते हो कि जैसे ही आप Toast को करते हो तो ये जो बाय डिफ़ॉल्ट इसकी लोकेशन होती है वो यहाँ होती है, जस्ट स्क्रीन के जो बॉटम है उसके जस्ट ऊपर। तो जैसे ही, जैसे मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा स्क्रीन ले रखा है, उस पर जैसे ही वो यूज़र जो है शो Toast पे क्लिक करता है तो उसको बॉटम के ऊपर आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक मैसेज पॉपअप हो रहा है, जो Toast के अंदर दो ही आपको टाइम लिमिट्स मिलती है, शॉर्ट या फिर लॉन्ग। शॉर्ट टाइम पीरियड में क्या होगा कि एक सेकंड से कम टाइम के लिए दिखेगा और लॉन्ग में होगा अराउंड दो सेकंड के आसपास या डेढ़ सेकंड के आसपास दिखेगा। बस ये आप एक लिमिटेशन है क्योंकि ये मैसेज केवल आपको कुछ ही टाइम के लिए दिखाना है, बहुत शॉर्टर पीरियड के लिए दिखाना है, इसलिए हमको ये यूज़ करना होता है। ठीक है, तो इसलिए दो ही लिमिटेशन है इसके अंदर कि आप जो टाइम है वो शॉर्ट या लॉन्ग ही कर सकते हो आप। ठीक है, आप अपना टाइम नहीं दे सकते कोई भी इसमें कि मैं इसको दस सेकंड के लिए दिखाना चाहता हूँ या बीस सेकंड के लिए दिखाना चाहता हूँ, उसके लिए डायलॉग बॉक्स वगैरह अदर चीज़ है एंड्रॉयड के अंदर। जस्ट एक शॉर्टर पीरियड के लिए अगर आपको कुछ भी दिखाना है, मैसेज शो करवाना है, यूज़र को नोटिफाई करवाना है, तो Toast यूज़ आता है। और हमने देखा कि कहाँ यूज़ होता है। अब जो Toast क्लास होती है, जब हम इसको क्रिएट करेंगे तो कुछ इसके मेथड्स हैं जिनको हम यूज़ करने वाले हैं। तो Toast की जो फर्स्ट मेथड जो हम यूज़ करेंगे वो है मेक टेक्स्ट। जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो, मेक टेक्स्ट में वो तीन चीज़ें आपसे माँगता है मेथड के अंदर। एक तो कॉन्टेक्स्ट यानी कि क्लास का reference, then character sequence. Character sequence यानी कि जो मैसेज आपको शो करवाना है कि कौन सा मैसेज आप वहाँ पे दिखाना चाहते हो, और तीसरा जो है इसके अंदर ड्यूरेशन, जो कि आप यहाँ देख सकते हो लास्ट जो पैरामीटर है वो ड्यूरेशन है। तो ड्यूरेशन यानी कि कितने टाइम के लिए इसको शो करवाना है। जैसा कि मैंने अभी आपको पहले बताया था कि आप दो ही जिसमें दे सकते हो, दो यानी कि या तो लेंथ शॉर्ट दे सकते हो या लेंथ लॉन्ग दे सकते हो, यानी कि शॉर्टर पीरियड के लिए या लार्जर पीरियड के लिए। और उनका भी एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट है कि एक एक सेकंड से कम होगा और एक दो सेकंड से कम होगा।
दूसरा जो मेथड जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है वो है शो, डॉट शो। बिना शो किए, मतलब दो, बिना डॉट शो मेथड को यूज़ किए आप Toast को दिखा नहीं पाओगे। मतलब अगर आपने सारा काम कर दिया और अगर आपने डॉट शो नहीं लगाया तो वो जो Toast है वो दिखेगा ही नहीं यूज़र को। और ये डॉट शो जहाँ पे भी लगाओगे, जैसे आप ऑन क्रिएट मेथड में लगाते हो एंड्रॉयड के, तो जैसे ही ऐप स्टार्ट होती है तब वो शुरू होगा, या फिर अगर आपने उसको कोई बटन के क्लिक पे लगाया है तो वो उस समय पॉपअप करेगा। तो ये कोड जहाँ पे भी एग्जीक्यूशन के लिए आपने रखा है डॉट शो, वो तभी शो होगा वहाँ पे मेन स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। अब ये जो कांस्टेंट जिनके बारे में हमने बात करी थी, दो कांस्टेंट Toast के अंदर यूज़ होते हैं, एक लेंथ लॉन्ग होता है और एक लेंथ शॉर्ट होता है। तो आप यहाँ देख सकते हो कि एक शॉर्टर पीरियड के लिए, कम टाइम के लिए आपको दिखाना है, मतलब कम में भी कम टाइम के लिए दिखाना है, तो आप क्या लोगे, लेंथ शॉर्ट, और लार्जर टाइम के लिए लगाना है तो आप क्या यूज़ करोगे, लेंथ लॉन्ग, ठीक है। ये इसका फाइनल सिंटेक्स होता है जो कि आप यहाँ देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर, Toast डॉट मेक टेक्स्ट, इसमें तीनों चीज़ें आप डाल दोगे, जैसे कि कॉन्टेक्स्ट के लिए हम गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट लेते हैं या क्लास का रेफरेंस देते हैं, वो आप दे सकते हो यहाँ पे। दूसरा जो रेफरेंस चीज़ है यहाँ पे आप देख सकते हो, दूसरा पैरामीटर में हम क्या डाल रहे हैं, माय फर्स्ट Toast. जो भी आपको मैसेज यहाँ शो करवाना है Toast के अंदर, वो आप इस पर्टिकुलर स्ट्रिंग के अंदर डालोगे, ठीक है। यहाँ स्ट्रिंग यूज आती है तो आप स्ट्रिंग फॉर्मेट में इसको डाल सकते हो, ठीक है। आप स्ट्रिंग का वेरिएबल बना के उसमें प्लेस करके भी कॉल कर सकते हो और डायरेक्टली आप इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट करके और उसमें अपना मैसेज डाल के और इन्वर्टेड कॉमा क्लोज करके वहाँ लगा सकते हो। देन जो लास्ट वाला है वो आपका Toast डॉट लेंथ लॉन्ग या लेंथ शॉर्ट, जो भी आपको ड्यूरेशन सेट करनी है इस पर्टिकुलर Toast के लिए, वो आप सेट सेट कर सकते हो, एंड देन डॉट शो. तो practical इंप्लीमेंटेशन पे चलते हैं। तो मैं आपको प्रैक्टिकली भी बता देता हूँ कि कैसे जो हम कोड लिखेंगे, जो इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, उसके बाद में आपको व्यू कैसा होगा, मतलब Toast एक्चुअल में ऐप के ऊपर दिखता कैसे है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर प्रेस कर रहा हूँ तो नीचे की साइड में यहाँ पे देखो एक माय फर्स्ट Toast करके एक मैसेज पॉपअप हो रहा है और वो पर्टिकुलर कुछ टाइम पीरियड के लिए रह रहा है और फिर चला जाता है। जैसे कि यहाँ पे मैं फिर से इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो एक, एक सेकंड या डेढ़ सेकंड के लिए रहेगा और फिर ऑटोमेटिकली ये डिसअपियर हो जाएगा स्क्रीन से। तो ये हमारा Toast है जो आज वाले सेशन में हम एग्जीक्यूट करने वाले हैं कि कैसे इसको इम्प्लीमेंट करना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो इस चीज़ के अंदर समझने में कि शुरुआत से कैसे करना है। तो एकदम अपन बेसिक नया टॉपिक जैसे इम्प्लीमेंट करते हैं वैसे ही एक माय फर्स्ट Toast example नाम से हम एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। अब हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले स्टार्ट करने से पहले हम एक्टिविटी के अंदर चलते हैं, एक्सएमएल के अंदर, जहाँ पे मैं एक सिंपल से क्या कर रहा हूँ, एक बटन बना रहा हूँ ताकि अब बटन के प्रेस पे हम Toast को बार बार शो करवा सकते हैं, ताकि आपके लिए ईजी हो समझने के लिए कि मैं और बटन के क्लिक पे ये काम करने वाला हूँ, आप जहाँ चाहते हो वहाँ पे इसको एग्जीक्यूट कर सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, इस पर एक्सएमएल के अंदर जाते हैं, कोडिंग सेक्शन के अंदर। देखो आप एक्सएमएल के अंदर ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो और कोड लिख के भी आप ये चीज़ एग्जीक्यूट कर सकते हो। मैं प्रेफर करता हूँ कोड लिख के क्योंकि वो ज़्यादा ईजी रहता है और फास्ट भी रहता है कई बार। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक लेआउट लेना होता है, ये अपन पहले सेशंस में पढ़ चुके हैं। तो मैं यहाँ पे ईजी रहने के लिए एक सिंपल सा लेआउट ले लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे लीनियर लेआउट, आप कोई भी लेआउट ले सकते हो, लीनियर हो गया, रिलेटिव हो गया। तो हमको यहाँ पे एक बटन बनाना है, तो मैं ये व्यू सब डिलीट कर रहा हूँ। तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, एक बटन क्रिएट कर देते हैं, क्योंकि हमको क्या करना है, जैसे ही बटन पे वो क्लिक करेगा तब हम वो टोस्ट जो है वो पॉपअप करवा देंगे। ठीक है, मैं इसकी विड्थ, हाइट और रैप रैप कर देता हूँ एंड इसको हम सेंटर पे ले आते हैं थोड़ा बेटर व्यू के लिए। तो ग्रेविटी से हम सेंटर पे ला सकते हैं। तो यहाँ बटन सेंटर पे आ चुका है। अब लेआउट वाइज हमारा काम हो चुका है। अब हम चलते हैं जावा वाली फाइल के अंदर। यहाँ पे हमको इसका ऑन क्लिक लिसनर बनाना है और उसके अंदर जो टोस्ट का फंक्शनलिटी है, जो टोस्ट का सिंटेक्स है, वो वहाँ लिखना है, ताकि जब भी यूज़र बटन पे प्रेस करे। फॉर एग्जांपल हमने इस इस केस में बटन लिया है, आप ज़रूरी नहीं कि बटन के ऊपर, आप कहीं पे भी इसको एग्जीक्यूट करवा सकते हो। जैसे कि जावा के अंदर जो आपका ऑन क्रिएट मेथड है वो सबसे पहले एग्जीक्यूट होता है। जब भी ऐप का एक एक्टिविटी एग्जीक्यूट होता है, एक्टिविटी रन होता है आपके स्क्रीन के ऊपर, तो सबसे पहला मेथड एग्जीक्यूट जो होता है वो ऑन क्रिएट मेथड होता है। तो ऑन क्रिएट में अगर आप ये कोड या ये सिंटेक्स लिख दोगे टोस्ट का, तो जैसे ही ऐप स्टार्ट होगा या जैसे ही वो एक्टिविटी स्टार्ट होगी तब वो जो टोस्ट है वो आपको दिख जाएगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि किसी बटन के टैब के ऊपर या कोई इवेंट के ऊपर, कोई भी इवेंट के ऊपर मेरे कोई चीज़ एग्जीक्यूट करानी, तो इवेंट के लिसनर के ऊपर हमको ये कोड लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं जैसे बटन की क्लिक पे करवाना चाहता हूँ तो मैं बटन का जो लिसनर है उसके अंदर मेरा कोड प्लेस करने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं अपन जावा के कोड के थ्रू। तो बटन की आईडी बना देते हैं। तो ये हमने आईडी दी थी, आईडी हम बना चुके हैं। अब इसका ऑन क्लिक लिसनर बना देते हैं, button toast dot set on click listener. तो ये आ गया हमारा ऑन क्लिक लिसनर, और ये वो मेथड होता है जिसमें आप जो भी कोड प्लेस करोगे इस बटन के क्लिक पे वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो हमको कोड क्या करना है, हमको सिर्फ एक अभी के लिए क्या करना है, टोस्ट को पॉपअप करवाना है। तो टोस्ट को पॉपअप कराने के लिए जैसे कि हमने अभी स्लाइड शो में पहले देखा था कि आपको क्या करना है, मेक टेक्स्ट जो मेथड है उसका यूज़ लेना है। मेक टेक्स्ट क्या करता है, तीन चीज़ें लेता है। तीन चीज़ें क्या हो गई, एक तो रेफरेंस के कहाँ से एग्जीक्यूट हो रहा है, मतलब किस क्लास से ये एग्जीक्यूट हो रहा है, यानी कि एक्टिविटी क्लास कौन सी है। दूसरी चीज़ हो गई आपकी कि आपको एक्चुअल में मैसेज क्या शो करवाना है, और तीसरी चीज़ हो गई कितने टाइम पीरियड के लिए करवाना है, मैं length long either length short. ठीक है, देन फाइनली हम क्या करेंगे, पीछे डॉट शो लगा देंगे, जिससे क्या होगा जहाँ पे भी मैं डॉट शो को कॉल करूँगा उस पर्टिकुलर उस लाइन का एग्जीक्यूशन जब भी आएगा तो वो जो टोस्ट है वो स्क्रीन पे पॉपअप हो जाएगा। तो कोड स्टार्ट करते हैं अपन। सबसे पहले हमको टो, टोस्ट क्लास को यूज़ करना है। अब जब भी आप ये दो टोस्ट क्लास देखते हो तो आप अभी के लिए मैं ऊपर वाली क्लास को यूज़ कर रहा हूँ, तो आप जैसे ही एंटर करोगे ना तो ये क्लास इंपोर्ट हो जाएगी। अगर इनकेस इंपोर्ट नहीं होती है तो आप यहाँ पे ऑल्ट प्लस एंटर भी कर सकते हैं। ये क्लास आप देख सकते हैं ऊपर के इंपोर्ट हुई कि नहीं हुई है, ठीक है। तो टोस्ट क्लास को यूज़ किए बिना हम ये काम एग्जीक्यूट नहीं करवाएंगे, इसलिए इस क्लास को इंपोर्ट करना इंपॉर्टेंट था। अब इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं ये हमको पता है, या तो आप ऑल्ट प्लस एंटर कर देंगे या फिर डायरेक्टली आप एंटर कर दो जैसे ही आपको सजेशन में दिखे, तो ऑटोमेटिकली क्या करेगा वो इंपोर्ट कर देगा। एंड इन आइदर केस अगर कुछ भी नहीं होता है तो आप ये पूरी लाइन जो है, ये जो क्लास है इसकी इंपोर्ट के बाद में android dot widget dot toast ये आप इंपोर्ट कर सकते हो। जैसे आप ये इंपोर्ट करोगे तो टोस्ट यूज हो जाएगा। देन हम आते हैं टोस्ट डॉट मेक टेक्स्ट। अभी आप ये मेथड देख सकते हो कि रिटर्न क्या करता है, टोस्ट रिटर्न करता है। हमको टोस्ट ही चाहिए। तो तीन चीज़ें क्या क्या है, एक तो एक्टिविटी का रेफरेंस जो कि आप एक्टिविटी डॉट दिस से भी दे सकते हो, और नहीं तो बेटर रेफरेंस के लिए सिंपल सा जब भी आपको कॉन्टेक्स्ट का पूछा जाए कहीं भी मेथड के अंदर रेफरेंस के लिए, तो हम गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट को यूज़ करते हैं। तो आप गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। दूसरी चीज़ जो यहाँ पे कैरेक्टर सीक्वेंस मांग रहा है, यहाँ पे जो भी आपको मैसेज शो करवाना है वो आप यहाँ लिखोगे। तो मेरे को मैसेज शो करवाना है this is my first toast, जो भी एक्स वाई जेड आपका जो भी मैसेज आपको शो करवाना है वो आप यहाँ लिखोगे। मैं सिर्फ फॉर practical इंप्लीमेंटेशन यहाँ लिख रहा हूँ this is my first toast. Then तीसरी चीज़ हमको क्या लिखनी है कि कितने ड्यूरेशन के लिए करवाना है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, इधर आप लेंथ लॉन्ग दे सकते हो टोस्ट के अंदर या लेंथ शॉर्ट दे सकते हो। तो आपको कुछ ज़्यादा लिखना नहीं, बस कैपिटल में एल लिखोगे ना तो आपके पास ऑप्शन आ जाएंगे लेंथ लॉन्ग और लेंथ शॉर्ट। अगर ये भी ना आए तो आपको क्या करना है, टोस्ट क्लास जो है वो लिख लेनी है टी ओ एस टी करके एंड डॉट करोगे तो भी सजेशन में आ जाएगा। Then length long and length short जो भी आपको चाहिए। मोस्टली केसेस में हम लेंथ लॉन्ग लेते हैं क्योंकि हम चाहेंगे कि भाई शॉर्टर पीरियड में भी हम लॉन्गेस्ट टाइम को यूज़ कर लें, ठीक है, ताकि इतने टाइम के लिए तो दिखे ही दिखे, ठीक है। देन फाइनली जो है डॉट शो। जैसे ही ये, ये वाला जो पार्ट है ना, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है सबसे ज़्यादा, क्योंकि अगर ये एग्जीक्यूशन में नहीं आया, सिर्फ आपने डॉट शो नहीं लगाया, सिर्फ इतना ही रखा, तो टोस्ट क्रिएट ज़रूर हो जाएगा लेकिन कभी शो नहीं होगा जब तक डॉट शो कॉल नहीं होगा, ठीक है। तो ये सिंपल सा हमने कोड यहाँ पे लिखा है टोस्ट का। तो आप एक और चीज़ मैं यहाँ बताना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ स्ट्रिंग जो है हार्ड कोडेड लिया है, आप सॉफ्ट कोडेड भी ले सकते हो। सॉफ्ट कोडेड यानी कि आप स्ट्रिंग्स में जाके भी स्टोर करवा सकते हो। यहाँ पे रिसोर्स के अंदर इस वैल्यूज़ के अंदर जो आपकी स्ट्रिंग फाइल होती है यहाँ से भी आप कॉल कर सकते हो, यहाँ पे स्ट्रिंग को स्टोर करके। एंड आप वेरिएबल बना के भी कॉल कर सकते हो, मतलब एक स्ट्रिंग का वेरिएबल बनाया, उसमें आपको जो भी स्ट्रिंग प्लेस करनी है वो आपने प्लेस करी एंड यहाँ पे उसको कॉल कर दिया, ठीक है। तो practical इंप्लीमेंट करने के लिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो मैं रन पे क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं आप यहाँ पे ऐप इंस्टॉल हो रहा है, और जैसे ही ऐप इंस्टॉल हुआ ऐप ओपन हो चुका है हमारे एमुलेटर के अंदर।
तो यही हमने एक डिज़ाइन बनाई थी जिसपे मैंने एक बटन लिया था शो टोस्ट। अब हम इस पर क्लिक करते हैं और देखते हैं टोस्ट शो होता है कि नहीं होता है। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया, देखो ये जो मैसेज मैं शो करवाना चाहता हूँ वो आ चुका है, this is my first toast. देख पा रहे हो आप ये चीज़? तो ये एक सिंपल सा टोस्ट का इम्प्लीमेंटेशन था। काफ़ी जगह और बहुत इंपॉर्टेंट होता है टोस्ट का इम्प्लीमेंटेशन, क्योंकि आ, कभी भी आपको, जब भी आपको यूज़र को नोटिफाई करना है कि यार ये चीज़ हो रही है या ये चीज़ एग्जीक्यूट हो चुकी है, जैसे लॉगिन कर रहे हो आप, मैसेज सेंड करते हैं, तो वहाँ पे आप देखोगे कि ये मैसेज जो है पॉपअप करता है कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए और फिर डिसअपियर हो जाता है। तो ये चीज़ अगर एंड्रॉयड में हमको एज अ डेवलपर इंटीग्रेट करनी होती है तो हम इस तरीके से करते हैं। तो यहीं पे हम इस सेशन को एंड करते हैं जिसमें हमने टोस्ट को कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं, क्यों इम्प्लीमेंट करते हैं और क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहते हैं टोस्ट को इम्प्लीमेंट करते वक्त, वो सीखा। Thank you.